मनुष्य ध्वनि कैसे उत्पन्न करता है? मनुष्यों में वाक यंत्र। मनुष्यों में ध्वनि वाक यंत्र अथवा कंठ द्वारा उत्पन्न होती है। वह भाग जो कुछ निगलते समय चलता प्रतीत होता है, उसे वाक यंत्र कहते हैं। यह श्वास नली के ऊपरी सिरे पर होता है। वाक यंत्र के आर पार दो वाक तंतु तानित होते हैं। जब फेफड़े वायु को बाहर निकालते हैं तो वाक तंतु कंपित होते हैं, जिससे ध्वनि उत्पन्न होती है। जब वाक तंतु तने हुए और पतले होते हैं, तब वाक ध्वनि का प्रकार या उसकी गुणता उस वाक ध्वनि से भिन्न होती है, जब वाक तंतु ढीले और मोटे होते हैं।